दोस्तो अक्सर मौसम बदलते ही शरीर में खुजली की प्रॉब्लम बढ़ जाती है खास कर जब गर्मी का मौसम आता है तो यह प्रॉब्लम और भी ज़्यादा बढ़ जाती है अगर आप सुरुवात में इसकी दवा नहीं लेते हैं तो यह प्रॉबलम और भी ज़्यादा बढ़ जाती है यह आगे जाकर दिनाय अदाद का रूप ले लेती है जब यह प्रॉबलम और ज़्यादा हो जाती है तो जल्दी से ठीक नहीं होती है कई कई बार इसे सालों सालों दवाई चलाना पड़ता है तहां तक यह प्रॉबलम ठीक नहीं होती है तो इसमें सबसे ज़्यादा महतपूर होता है कि इसको सुरुवात में ही इसको ठीक कर लिया जाए जब खुजली की प्रॉबलम ही नहीं रहेगी तो आपको प्रॉबलम होने की संका नहीं रहेगी इस समस्या को ठीक करने के लिए आज हम एक टैबलेट के बारे में बताएंगे जिसको अगर आप एक टैबलेट भी इस्तेमाल करते हैं तो आपके बोड़ी की कैसी भी खुजली हो एक गोली से ही समापत हो जाएगी आपको आगे चलकर दाथ, खाथ, खुजली जैसी प्रॉबलम का कभी भी सामना नहीं करना प्राएगा आज हम इसी टैबलेट के बारे में जानेंगे उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का पटन दिया गया उस पर किलिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों आज हम बात करेंगे केसे टैबलेट के बारे में आज हम इसके composition, भाइदे, कैसे इस्तेमाल करना है और side effect की बारे में जानेंगे दोस्तो केसे tablet को open company दोड़ा बनाई जाती है इसके 10 tablet की MRP 18 रुपे होती है लेकिन ये आपको 10 रुपे पर रिस्टिप आसानी से मिल जाएगी इसके हिसाब से देखा जातों काफी सस्ती दवाई है इसके composition की बात करें तो दोस्तो इसके अंदर hydrogen hydrochloride, dust mg, salt के रुप में पड़ा होता है दोस्तो आप कोई भी citizen tablet ले सकते हैं ऐसा नहीं है कि आप इसको ही लीजे citizen होना चाहिए बस अगर आपको allergy है मौसम बदलने से सरीर में खुझली हो रही है और आप सुरुआत में इसको इस्तिमाल करेंगे तो आपको दाद खाद खुझली ऐसी problem कभी भी नहीं होगी दोस्तो citizen के मुक्य फायदों की बात करें तो दोस्तो इसका जो सरीर में खुझली होना नाग बहना छीक आना आँखों में पानी बहना गले में खरास होना जैसे कोई भी allergic problem है तो आप इसको ले सकते हैं इसके एक tablet से ही आपको लगबग आराम मिल जाता है लेकिन अगर आप इसको 4-5 tablet चला लेते हैं तो आपको पूरी तरह से आराम मिल जाता है इसको आप अपने घर पर भी एक इस्टिप जरूर रखें दोस्तो आप बात करते हैं इसको कैसे सेवन करना है तो दोस्तो इसको आप रोजोना रात को सोने से पहले एक tablet सेवन करें दोस्तो कोई भी allergic की tablet रात को ही इस्तेमाल किया जाता है कि क्यों इसको लेने के बाद हलकी फुल की नीद आती है अगर आप इसे सुबा लेना चाहते हैं तो आप सिट्री जिन फाइप एमजी लेजिए वो ज्यादा बेस्ट रहेगा दोस्तो बात करते हैं इसके कुछ साइड डिफेट की तो दोस्तो नार्मली साइड डिफेट आपको हो सकते हैं जिसे थकान महसूस होना बेचैनी, पेट में दर्द होना मुसूक होना, उल्टी होना जैसे common side effect आपको देखने पर मिल सकते हैं दोस्तो कोई भी दवा लेने से पहले डाक्टर से सला जरूर लें और अगर आपको allergy की problem है तो आप citrigen tablet को एक पत्ता अपने पास जरूर रखें दोस्तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं और एक नहीं जानकारी के साथ जैहिन दोस्तो